हे गाइस वेलकम है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं YouTuber Sadhana Soni, happy with simple life. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और मैं भी बहुत बहुत अच्छे से हूँ। सो, आप सभी जानते हो मेरी खुशी का राज, क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ। टच वुड टच वुड कहीं नज़र न लगे, है ना। लेकिन कहते हैं ना, जब आपकी नीयत साफ़ होती है तो कुछ भी बुरा नहीं होता, ठीक है। सारी चीज़ें पॉजिटिव होती हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को thank you thank you thank you thank you बहुत बड़ा वाला और बहुत दिल से बोलना चाहूँगी, जो बहुत ही मतलब मैं क्या बोलूँ, मेरे टेन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए। मतलब मेरे लिए बहुत बहुत बड़ी बात है गाइज़, ये बहुत बड़ी बात है। मतलब इतने टाइम से मेहनत कर रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं मैं बताएं इस चीज़ पे बिलीव करती हूँ कि धीरे धीरे सही पर मंजिल मिलती है ज़रूर, ठीक है। आ, मैंने आ, जैसे कछुए और खरगोश की कहानी आप लोगों ने सुनी होगी, तो जल्दी चलने से नहीं, बहुत जल्दी चलने से नहीं, है ना। अब आपने देख, आप लोगों को सबको पता ही है खरगोश का क्या हाल हुआ था। बहुत जल्दी छलांग लगाई थी और मतलब आप लोगों को पता ही है जो खरगोश है वो छलांग लगा लगा के चलता है, कूदता है, है ना। तो उसका तो कुछ भी नहीं हुआ, वो तो उसके बारे में मैं बात नहीं करूँगी। लेकिन कछुए ने धीरे धीरे चल के बहुत ही मतलब पेशेंस रखा और आखिर उसे मंजिल मिल ही गई, ठीक है, और उसकी जीत हो गई। तो यार जीत की बात तो मैं नहीं करूँगी, है ना। तो बस मैं इतना कहना चाहूँगी, धीरे ही धीरे सही पर मुझको मेरी मंजिल मिल गई और मुझे मेरा फोकस मिल गया, मुझे क्या करना है मुझे ये मिल गया, है ना। तो बस गाइज़ मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, बहुत ज़्यादा। और अगर कुछ ज़्यादा बोलूँगी तो ये व्लॉग भी पूरा एंड हो जाएगा, लेकिन मेरी बातें नहीं ख़त्म होंगी। <laughs> इस बारे में अगर मैं बात करना चाह बोलूँ तो। और मैं आज आप लोग के संग रेसिपी तो नहीं शेयर करूँगी, यहाँ पर मैं बना रही हूँ मेथी आलू की सब्ज़ी और बाकी सारी चीज़ें आप लोग देख ही रहे हो बहुत देर से। तो आज मैं आप लोगों से कुछ बातें शेयर करूँगी और ये जो बातें हैं ना वो मेरी मायके की बातें हैं। तो आज आप ये मान लीजिए मैं अपनी मायके की बातें आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। तो प्लीज़ प्लीज़ गाइस ज़रूर सुनिएगा और बाद में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा ये जान के, मेरे मायके की कुछ बातें वो जान के आपको कैसा लगा, ठीक है। और प्लीज़ अगर अभी आप चैनल पे नए हैं, आज आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना, क्योंकि वही नोटिफिकेशन की बेल होती है। और प्लीज़ आपने लाइक तो छापना है क्योंकि मुझे मोटिवेट करने के लिए, ठीक है। सो, यहाँ पे क्या है ना, मैं जब भी कोई भी साग की सब्ज़ी बनाती हूँ तो मुझे मेरे पापा की बहुत बहुत याद आती है गाइस। जब भी मैं कोई भी साग हो, मेथी हो, पालक हो, वैसे तो यही दो साग मैं ज़्यादातर खाती हूँ क्योंकि मुझे यही अच्छे लगते हैं, यहाँ पर और कोई साग मिलते नहीं हैं। और मिलते भी होंगे तो मुझे नाम नहीं पता उनका, यहाँ पे क्या बोला जाता है राजस्थान में, ठीक है। तो मैं यही बताना चाहूँगी कि जब भी मैं कोई साग बनाती हूँ, मैं अपने पापा को बहुत याद करती हूँ। और आप लोगों को पता ही है, ये मेरी चाय है, मैं कुकिंग करते करते मतलब चाय पीती रहती हूँ <laughs> शाम की चाय पीती रहती हूँ। मैं इस तरह से कुकिंग करती हूँ, मेरा स्टाइल है। और कौन ऐसे करता है मुझे बताना, कौन कौन कुकिंग करते करते चाय पीता है, ठीक है। तो यही मैं कह रही थी। और होता क्या है ना, जैसे कि आप लोग को, वैसे तो आप लोगों को सभी को मैंने बताया है कि मेरे पापा नहीं हैं, मेरे पापा शांत हो चुके हैं तो 2017 में, तो और उनकी कमी कोई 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 व्यक्ति नहीं पूरी कर सकता, मेरे पापा की कमी कोई नहीं पूरी कर सकता, ठीक है। तो ऑब्वियसली पापा हैं तो याद तो उनकी हर एक पल आती है, हर एक पल, हर रोज़, हर दिन मैं उनको मिस करती हूँ, ठीक है। तो बस यही है। आप सोच रहे होंगे मैं चूड़ी क्यों दिखा रही हूँ, ये चूड़ियाँ मैं इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि मुझे किसी ने कमेंट किया था कि आपके हाथों के जो ये बैंगल्स है बहुत खूबसूरत लग रहे हैं। तो मैंने सोचा, उस वक़्त तो मैंने ध्यान नहीं दिया था, बट अभी मैं ध्यान दे रही हूँ तो वाकई अच्छे लग रहे हैं कैमरा में। नहीं वैसे भी अच्छे ही हैं, आप लोग को पता ही है राजस्थान में मतलब कड़े वगैरह, चूड़ियाँ वगैरह कितनी अच्छी मिलती हैं, है ना। तो यही है, मैं अपने पापा को हर रोज़ हर दिन याद करती हूँ, बहुत याद करती हूँ। ऐसा लगता है कि काश वो हमें छोड़ के ना गए होते, लेकिन इस पे तो किसी का भी जोर नहीं है, किसी का भी नहीं। सो, मैं अपने पापा को साग बनाते समय क्यों याद करती हूँ वो मैं आप लोग को बताती हूँ। हम लोग हमेशा ऐसे, क्योंकि देखो पहले आपको मैं शुरू से बताती हूँ वरना आपको समझ में नहीं आएगा। होता क्या है ना, जब भी मेरे मायके में सब्जी बनती थी, चाहे मेरी मम्मी बनाए या मैं बनाऊँ, ज़्यादातर कुकिंग मैं ही करती थी। जब से मतलब मैं कुकिंग करने के लायक हो गई थी तब से मैं ही करती थी, ठीक है। तो जब भी मेरे यहाँ सब्जी बनती थी, कोई भी सब्जी बनती थी, तो वो हमारे यहाँ कुकर में बनती थी, ठीक है। कुकर में बनाते थे हम लोग, क्योंकि मेरे पापा को कुकर की सब्जियाँ बहुत पसंद आती थी। इतनी ज़्यादा पसंद थी कि मैं क्या बताऊँ, बहुत, अभी आपको मैं बताऊँगी, ठीक है, कितनी पसंद थी उनको, बहुत ज़्यादा। कोई भी सब्ज़ी हो, गोभी आलू हो और लौकी आलू हो या फिर तरोई हो, आप समझ सकते हो कोई भी सब्ज़ी हो, उनका मतलब बस चलता तो वो भिंडी भी ना, भिंडी की सब्ज़ी भी कुकर में बनाते। तो ये ऐसा था मेरे पापा को इतनी पसंद थी, ठीक है। <clears throat> सॉरी। तो पापा को इतनी ज़्यादा पसंद थी, लेकिन मेरी मम्मी को क्या था ना कि कढ़ाई की सब्ज़ियाँ पसंद आती थी, ठीक है। वो कढ़ाई मम्मी की मतलब सेम उल्टा, मम्मी को कढ़ाई की सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी लगती थी। चाहे मम्मी कोई भी सब्ज़ी हो, मम्मी कहती थी कि उनको कढ़ाई की सब्ज़ी पसंद आती है, चाहे गोभी आलू, चाहे कोई भी सब्ज़ी हो, मम्मी को आ, होता क्या था ना, मम्मी को सब्ज़ियाँ खड़ी खड़ी अच्छी लगती थी और मेरे पापा को बिल्कुल फिटी हुई सब्ज़ियाँ अच्छी लगती थी और पापा को थोड़ी लिक्विड सब्ज़ियाँ अच्छी लगती थी। उनका कहने का मतलब ये था कि सब्ज़ियाँ थोड़ी सी लिक्विड होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा बिल्कुल ड्राई सब्ज़ी उनको पसंद नहीं आती थी। सो ये सारी चीज़ें थी, तो थोड़ी लिक्विड रहे इसीलिए हम लोग कुकर में बनाते थे, ठीक है। और यही कारण था कि मेरे पापा को कुकर में बनी सब्ज़ियाँ बहुत पसंद आती थी और मम्मी को बेचारी को कुकर की नहीं पसंद आती थी, लेकिन फिर भी कहते हैं ना कि हर एक लेडीज़, हर एक लेडीज़, चाहे मेरी मम्मी हो चाहे वो आ, किसी की भी मम्मी हो, उनका यही रहता है ना कि अगर एक तरफ उनकी पसंद हो दूसरी तरफ उनके पति की पसंद हो, ऑब्वियसली एक पतिव्रता स्त्री जो होगी, नारी होगी जो, वो अपनी पति की पसंद को पहले रखेगी और बाद में अपनी पसंद को रखेगी, ठीक है। तो मेरी मम्मी का यही था, उनको कुकर की सब्ज़ियाँ बिल्कुल नहीं पसंद आती थी, लेकिन पापा को पसंद थी कुकर की सब्ज़ियाँ। तो मेरी मम्मी ये बोलती थी कि जैसा पापा को पसंद है वैसी बनाओ, ठीक है। और मेरी मम्मी को थोड़ा स्पाइसी खाना पसंद था, जैसे मुझे पसंद है वैसे मेरी मम्मी को, ठीक है। तो ये मान लो कि मेरी मम्मी को जैसा पसंद था वैसा मुझे पसंद था, ठीक है। अभी भी पसंद है स्पाइसी, लेकिन मेरे पापा को बिल्कुल नॉन स्पाइसी, स्पाइसी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए उनको, सादा सिंपल खाना पसंद था। तो इसकी वजह से मेरे यहाँ बहुत ही सिंपल खाना बनता था, बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनता था क्योंकि मेरे पापा को पसंद नहीं था। सो इसलिए हमारे घर में जो भी खाना बनता था वो पापा की पसंद का ही बनता था, चाहे मम्मी को पसंद हो चाहे ना हो, लेकिन बनता पापा की पसंद का था। तो मम्मी हमेशा ही कहती थी जैसा पापा को पसंद है वैसा बनाओ, तो यही रहता था। होता है ना एक वाइफ का होता है कि बस उसके हस्बैंड को अच्छा लगना चाहिए, चाहे वो कुछ भी हो कैसा भी हो, उसका तो क्या है, वो तो खा ही लेगी, है ना। यही है, मतलब पहले ये चीज़ें समझ में हमको नहीं आती थी। जब हम अपने घर पे थे तो एक मिर्चा भी मम्मी नहीं डालने देती थी, बोलती थी कि नहीं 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 पापा को पसंद नहीं है और पापा नहीं खाएंगे, ऐसे करके। तो हम कहते थे मम्मी पापा नहीं खाएंगे इसके लिए हम क्यों इतना सादा खाना बनाएं, ऐसा। तो मम्मी कहती थी नहीं बेटा, जैसा पापा खाएंगे वैसा ही हम लोग खाएंगे, ऐसा। तो अब जब मेरी शादी हो गई ना तो ये चीज़ें मुझे समझ में आती है कि वाकई में पति की चॉइस बहुत मायने रखती है। एक हस्बैंड क्या चाहता है, ये मायने रखता है है ना? क्योंकि हम लोगों की कहीं ना कहीं ये सोच होती है ना कि हस्बैंड कमाने वाला है, ठीक है, वही कमा के लेके आते हैं। घर में कोई भी चीज़ आती है तो देखो बिना पैसे का तो कुछ नहीं आता। जो भी चीज़ें आती हैं वो पैसे से आती हैं, ठीक है? और पैसा कौन लाता है? वो है पति, ठीक है, पति देव जी। तो इसीलिए शायद हम लोगों को ऐसा लगता होगा कि जो पैसा खर्च कर रहा है, जो कमा रहा है तो उसकी पसंद तो ऑब्वियसली बहुत मायने रखती है। तो ये सारी चीज़ें अब समझ में आई है जब शादी हो गई है। खुद मतलब हस्बैंड हैं खुद के तो ये चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई कि नहीं, जैसा हस्बैंड को पसंद आता है उसमें ही मतलब हमको भी खुश रहना चाहिए, ठीक है। और ऐसा तो है नहीं कि हाँ मैं ये नहीं कहती कि अगर आपको कोई हस्बैंड आपको बहुत ज़्यादा आपकी पसंद का करने ही नहीं दे रहा, आपको अपनी ही मतलब चला रहा है तो ये चीज़ भी ठीक नहीं है, ठीक है। लेकिन हम लोग के संग ऐसा नहीं है, मेरे पापा भी हमेशा ऐसे ही कहते थे कि जैसा मम्मी बोल रही वैसा बनाओ, और मम्मी कहती थी जैसा पापा को पसंद है वैसा बनाओ, लेकिन फाइनली बनता था जैसा पापा को पसंद था वैसे ही। क्यों? क्योंकि देखो मिर्ची तो हम ऊपर से भी खा लेंगे, ठीक है, हरी मिर्ची ऊपर से भी खा ली जाएगी, लेकिन अगर ज़्यादा हो जाएगी तो निकाली कैसे जाएगी, तब तो पापा खाना खा ही नहीं पाएंगे, है ना। तो ये चीज़ें, बहुत सी चीज़ें हैं जो अब समझ में आती हैं। तो मेरे मायके में ऐसे होता था, ज़्यादातर सब्ज़ियाँ हम लोग कुकर में बनाते थे, ठीक है। लेकिन जब से मेरी शादी हुई है तो मैं कुकर में सब्ज़ियाँ बहुत ही कम बनाती हूँ। ये मान लो आप कि मैं टेन परसेंट सब्ज़ियाँ ही कुकर में बनाती हूँ जो कुकर में बनने के लायक होती है। वही जैसे राजमा, छोले, ये सारी सब्ज़ियाँ जो दानेदार वाली होती है ना, वही सब्ज़ियाँ मैं कुकर में बनाती हूँ। अदरवाइज़ मैं सारी सब्ज़ियाँ कढ़ाई में बनाती हूँ। जब मेरी शुरू शुरू में शादी हुई थी ना तो मुझे बहुत अजीब लगता था। मुझे ऐसा लगता था कि जैसे कि मैं कोई भी सब्ज़ी बनाती थी कुकर में, क्योंकि मेरी घर से मैंने वही चीज़ें सीखी थी, ठीक है। तो मैं कोई भी सब्ज़ी कुकर में बनाती थी, मुझे अच्छा भी लगता था, क्योंकि मैंने एक लंबे टाइम से कुकर ही में ही सब्ज़ियाँ खाई हैं, मतलब कुकर की ही सब्ज़ियाँ खाई हैं, तो मुझे वही चीज़ें अच्छी लगती थी, ठीक है। जब मेरी शादी हुई, मैं आई यहाँ पर जयपुर में, तो आ, मैं हर सब्ज़ी कुकर में बनाती थी। तो मेरे पतिदेव जी ने बोला कि तुम सारी सब्ज़ियाँ कुकर में क्यों बनाती हो? तो फिर मुझे उस दिन थोड़ा सा आ, मैंने नोट किया कि सही बात है, मुझे इनकी पसंद भी पूछना चाहिए। तो फिर मैंने पूछा क्यों आपको कुकर में बनी सब्ज़ियाँ अच्छी नहीं लगती? तो इन्होंने बोला नहीं अच्छी लगती हैं, लेकिन कढ़ाई की सब्ज़ियाँ ज़्यादा अच्छी होती हैं। इन्होंने ऐसा बोला। वो उस दिन से लेकर आज तक मैं कुकर में बहुत कम सब्ज़ियाँ बनाती हूँ, ज़्यादातर कढ़ाई में सब्ज़ियाँ बनाती हूँ। सो ऐसा है। अच्छा तो मैं ये बताऊँ कि जब मैं साग बनाती हूँ तब मैं अपने पापा को क्यों याद करती हूँ, बहुत याद करती हूँ गाइस। मैं आप लोग को नहीं बता सकती कि मैं कितना अपने पापा को मिस करती हूँ।
हाँ, मैं अपने पापा को इसलिए मिस करती हूँ जब साग बनाती हूँ क्योंकि आ, हम लोग हमेशा क्या कहते थे ना कि पापा का बस चले ना तो मेरे पापा साग भी कुकर में सीटी लगा के बनाएँ, उसमें भी रसा कर दें मतलब उसको खूब रसेदार बना दें साग को भी और बिल्कुल वो बिल्कुल अच्छे से गल जाए साग, पता ही ना चले। तो हम लोग ऐसे करके अपने पापा को मतलब घर पे रहते हैं देखो तो एक लड़की ना चाहे शादीशुदा हो जाए, चाहे बच्चे वाली भी हो जाए, लेकिन अपने पापा के सामने वो एक छोटी बच्ची ही रहती है है ना? तो उस समय तो मेरी शादी भी नहीं हुई थी तो मैं घर पे थी ऑब्वियसली अपने पापा के सामने तो मैं इतना तो हँसी मज़ाक उनसे कर ही सकती हूँ। तो इसलिए हम, मैं हमेशा कहती थी कि <clears throat> सॉरी कि अगर पापा का बस चले तो पापा तो साग को भी कुकर में बनवाएँ ऐसे करके। तो पापा खूब हँसते थे पा, पापा ना मेरे हंसने लगते थे इस बात पे कहते थे कि ठीक है फिर मत बनाओ जैसा मम्मी चाह रहे जैसा तुम लोग को पसंद है वैसा बनाओ। मेरे पापा हमेशा ऐसे ही बोलते थे जैसा तुम लोग खाना चाहते हो बेटा वैसा ही बनाओ। लेकिन मम्मी कहती थी नहीं बेटा क्योंकि जैसा पापा चाहते वैसा बनाओ क्योंकि पापा ही सब कुछ करने वाले हैं है ना? सारा दिन घर से बाहर रहते हैं ड्यूटी जाते हैं और हम लोगों के लिए इतनी मेहनत करते हैं। हर एक, मैं अपने ही पापा की बात नहीं कर रही हूँ, मैं सभी जेंट्स की बात कर रही हूँ कि वाकई सही बात है कि एक आदमी सारा दिन बाहर रहता है, घर से बाहर रहता है, ठीक है, थका हारा जब वो घर पर आता है तो एटलीस्ट एक खाना ऐसा है जो अगर उनकी पसंद का बन जाए तो उनकी दिन की सारी थकान दूर हो जाए और उनका जब थकान दूर होगी तो ऑब्वियसली मूड फ्रेश रहेगा, है ना? तो शायद इसीलिए मेरी मम्मी हमेशा पापा की पसंद का ही खाना बनाती थी और अब ये चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आती है, बहुत अच्छे से। कहते हैं ना, जब तक आपको किसी चीज़ का एक्सपीरियंस नहीं मिलता ना, तब तक का बातें समझ में नहीं आती। लेकिन जब आप एक अनुभवी हो जाते हो तो बहुत सी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। तो बस यही थी मेरे कुछ घर की बातें, ऐसी बहुत सी बातें हैं मेरे घर की जो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ। धीरे धीरे आने वाले व्लॉग्स में मैं आप लोग के साथ शेयर ज़रूर करूँगी क्योंकि मुझे अच्छा लगता है मेरी यूट्यूब यूट्यूब की जो फैमिली है उनसे सारी बातें शेयर करना बहुत अच्छा लगता है। सो, ये सारी बातें सुनने के लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना क्योंकि जब तक बेल आइकन प्रेस नहीं करोगे तो नोटिफिकेशन आपको कैसे मिलेगी हर ब्लॉग्स की, ठीक है। तो बात ही बात करते करते चपाती भी बन गई और मेरा यहाँ पे डिनर रेडी हो चुका है। ये देखिए, मैंने बच्चे साग नहीं खाते हैं और मैं एक दो बाइट खिला दूँ तो खिला दूँ, अदरवाइज़ उनको दाल चाहिए तो मैंने दाल भी बना के रखी है, ठीक है। अब आप मेरी डिनर की थाली देख लो। अच्छा, एक बात और बोलना चाहूँगी गाइज़, मुझे मेथी की सब्जियाँ बहुत बनानी आती है, बहुत। अगर आप लोग जानना चाहते हो रेसिपी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछना, मैं आप लोगों के संग रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी, ठीक है। मेथी को मुझे बहुत तरीके से बनाना आता है।
ठीक है? तो ये है मेरी डिनर की थाली, दो चपाती है, ये पतिदेव जी की थाली है, ठीक है? और इसमें पापड़ है, एक कटोरे दाल है, एक कटोरे सब्ज़ी है, ठीक है? तो चलो लेके चलते हैं। गाइज़ अगर आपको आज का व्लॉग पसंद आया है, मेरे मायके की ये जो बातें मैंने बताई हैं वो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक छापना, चैनल पे फ़र्स्ट टाइम आए हो सब्सक्राइब करके जाना। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, शेयर करना आज के व्लॉग को। Bye bye.